हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं Vijay Education. आज मैं आपको जानकारी देने आया हूं Himachal Pradesh BSc nursing के बारे में। हिमाचल प्रदेश में अटल बिहारी मेडिकल यूनिवर्सिटी, या जिसे आप Atal medical and research university के नाम से भी जानते हैं, A M R U. A M R U के द्वारा बच्चों BSC नर्सिंग कोर्स में एडमिशन के लिए एंट्रेंस एग्जाम के लिए फॉर्म निकाला जाता है। आखिरकार हिमाचल प्रदेश में BSC नर्सिंग कोर्स में एडमिशन होगा कैसे, फॉर्म आएगा कब और सिलेबस क्या रहेगा, एंट्रेंस एग्जाम का पेपर पैटर्न क्या रहेगा, कॉलेज कौन-कौन से हैं, प्राइवेट और गवर्नमेंट कॉलेज में कौन एडमिशन ले सकता है, क्या बॉयज फॉर्म भर सकते हैं, क्या केवल गर्ल्स ही फॉर्म भर पाएंगे, क्या पेपर में नेगेटिव मार्किंग होगा, सारी जानकारी आपको ए टू जेड यहां पर मिलने वाली है। सबसे पहले हम बात कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश में BSC नर्सिंग कोर्स। देखिए बच्चों, यह पिछले साल का यानी 2023 का नोटिफिकेशन है बच्चों। इस बार 2024 के लिए अभी जो है प्रोस्पेक्ट आया नहीं है, ठीक है ना। तो मेरे दोस्तों, इस प्रोस्पेक्ट में अगर आप देख पा रहे होंगे तो सबसे ऊपर ही ऊपर आपको दिख रहा है Atal medical and research university Himachal Pradesh. फिर यहां पे लिखा हुआ है BSC नर्सिंग एंट्रेंस टेस्ट 2024, फीमेल कैंडिडेट ओनली। यानी बच्चों हिमाचल प्रदेश में BSC नर्सिंग का जो एंट्रेंस एग्जाम है वो केवल फीमेल कैंडिडेट ही दे सकती है। और ये जो एंट्रेंस एग्जाम है बच्चों, ये देने के बाद अगर आपके अच्छे मार्क्स आते हैं तो आपको एडमिशन मिलेगा इस 4 ईयर BSC नर्सिंग डिग्री कोर्स में। अगर बहुत अच्छे नंबर आएंगे तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट होगा और अगर नंबर थोड़े कम आएंगे तो आपको प्राइवेट कॉलेज अलॉट होगा। अब बात बड़ी यह है कि क्या सर बॉयज अप्लाई नहीं कर सकते, ये मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। देखिए मेरे दोस्तों, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की अब बात कर लेते हैं। भाई Atal medical and research university यानी A M R U, A M R U की जो ऑफिशियल वेबसाइट है बच्चों, इस वेबसाइट पर ही आपको ऑनलाइन जो है एडमिशन फॉर्म क्या करना पड़ेगा बेटा, फिल करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो अब एडमिशन फॉर्म आएगा कब और भर कौन पाएगा, ध्यान से सुनिएगा बच्चों। एडमिशन फॉर्म जो है ये आपके निकलेंगे मई में। फॉर्म कब आने वाले हैं बच्चों? मई 2024 में आपके फॉर्म आएंगे, ठीक है ना। और BSC नर्सिंग के जो एडमिशन फॉर्म है ये कौन भर पाएगा? तो देखिए, अगर आपके ट्वेल्थ में बायोलॉजी सब्जेक्ट है, मतलब कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश, ये चार सब्जेक्ट आपके ट्वेल्थ में होने चाहिए। अगर ये सब्जेक्ट आपके हैं और अगर आप गर्ल्स कैंडिडेट हैं, अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं, तो आप जो हैं AMRU BSc nursing का फॉर्म भर पाएंगे। डेट ऑफ बर्थ की बात करूं या एज लिमिट की बात करूं बच्चों, तो आपकी जो मिनिमम एज है वो 17 होनी चाहिए। और अगर आपकी 17 साल अभी कंप्लीट नहीं भी हुई है और दिसंबर 2024 तक आप 17 के हो रहे हैं तो भी फॉर्म भर पाओगे। यानी आपकी डेट ऑफ बर्थ अगर 2007 है आप फॉर्म भर पाओगे, और 2007 से कम है, मान लो 6 है, 5 है, 4 है, 3 है, 2 है, 1 है, फॉर्म भर सकते हो। बट आपकी अगर डेट ऑफ बर्थ 2008 है तो आप फॉर्म नहीं भर पाओगे। 17 से लेकर के 35 तक एज का कैंडिडेट जो है फॉर्म अप्लाई कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए बच्चों, अब हम बात करेंगे कि भाई जो बच्चा इस बार अभी ट्वेल्थ का एग्जाम दिया है, जिसका अभी रिजल्ट नहीं आया है, क्या वो भी फॉर्म लगा सकता है? जी हाँ, ट्वेल्थ अपीयरिंग वाले भी फॉर्म लगा सकते हैं और जो ट्वेल्थ पास आउट हैं वो भी फॉर्म लगा सकते हैं, ठीक है, बिल्कुल जी। अब हम बात करेंगे कि भाई BSC नर्सिंग का फॉर्म भरने के लिए है ना वेबसाइट कौन सी है। तो बेटा आपकी जो वेबसाइट है वो है W W W dot A M R U H P dot A C dot in, ये वेबसाइट है बच्चों। और जैसे ही ये वेबसाइट आप ओपन करोगे तो आपके Atal medical and research university Himachal Pradesh की साइट ओपन होगी, ठीक है ना। ये बच्चों ईमेल आईडी है, आप मेल करके भी जानकारी ले सकते हैं, इस यूनिवर्सिटी की मेल आईडी है। बच्चों देखिए, मई में फॉर्म आएंगे और एंट्रेंस एग्जाम कब होगा बच्चों? इस बार एंट्रेंस एग्जाम होगा जुलाई 2024 में, है ना। जुलाई 2024 में जो है BSC नर्सिंग का हिमाचल प्रदेश में एंट्रेंस एग्जाम होगा। ओके, बिल्कुल जी। अब बात करते हैं पेपर पैटर्न की। पेपर पैटर्न क्या रहेगा बच्चों? देखो पेपर पैटर्न की अगर हम बात करें तो बच्चों आपका जो पेपर रहेगा, ठीक है, उसमें टोटल 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 100 नंबरों का पेपर होगा, जिसमें बायोलॉजी के 20, केमिस्ट्री के 20, फिजिक्स के 20, इंग्लिश के 20 और नर्सिंग एप्टीट्यूड के 20 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आपका जो पेपर है बच्चों, इसमें देखिए there will be no negative marking, यानी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। पेपर आपका इंग्लिश मीडियम में होगा बच्चों और 2 घंटे का आपका एग्जाम होगा, ठीक है ना। तो नेगेटिव मार्किंग नहीं है, 2 घंटे का पेपर है, ऑब्जेक्टिव टाइप का पेपर है बच्चों। और इसमें आपका जो सिलेबस रहेगा वो बच्चों रहेगा टेन प्लस टू का। मतलब ये कि आपके जो क्वेश्चन आने वाले हैं बेटा, ठीक है ना, वो इलेवेंथ और ट्वेल्थ, इलेवेंथ और ट्वेल्थ का क्या रहने वाला है सिलेबस। तो सिलेबस इलेवेंथ और ट्वेल्थ का रहने वाला है। अगर हम नर्सिंग एप्टीट्यूड की बात करते हैं बच्चों, तो नर्सिंग एप्टीट्यूड में हॉस्पिटल से रिलेटेड, हॉस्पिटल के अलग अलग डिपार्टमेंट है, वार्ड है, है ना, और इसके अलावा फर्स्ट एड है, है ना, इसके अलावा मैटरनल हेल्थ है, चाइल्ड हेल्थ है, इस पर क्वेश्चन आते हैं भाई, है ना। इसके अलावा डब्ल्यू एच ओ है, यूनिसेफ है, है ना, एक नर्सेज की क्या क्या क्वालिटीज होती हैं, इसके अलावा नेशनल हेल्थ मिशन है, अलग अलग टाइप की कम्युनिकेबल डिजीज है, वैक्सीन है, इम्यूनिटी है, इस पर क्वेश्चन आते हैं। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन बच्चों आते हैं, ठीक है ना, बिल्कुल जी। और इंग्लिश में भी बच्चों बेसिक ग्रामर के क्वेश्चन आते हैं, active voice, passive voice, synonyms, antonyms, clause, है ना, आर्टिकल, इस टाइप के जो है इंग्लिश के ग्रामर, ग्रामर के इजी इजी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब हम बात करते हैं कि भाई हमारे हिमाचल प्रदेश में BSC नर्सिंग के गवर्नमेंट कॉलेज कौन से हैं। देखिए बच्चों, आपको पता है कि 100 नंबर का एग्जाम लगता है, है ना, तो इस 100 नंबर के पेपर में बच्चों अगर आप मान के चलिएगा कि अगर आपका स्कोर, आपका स्कोर अगर 70 प्लस रहेगा, आपके 70 से ऊपर नंबर आते हैं, तो आपको कौन सा कॉलेज अलॉट हो जाएगा, गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, कंफर्म है। गवर्नमेंट कॉलेज के लिए 70 प्लस मार्क्स आपको अचीव करने पड़ेंगे एग्जाम में। ओके, ये आपका गवर्नमेंट कॉलेज है, आप देख सकते हैं बेटा, आपका है sister Nivedita government college of nursing, इसे बेटा आईजीएमसी शिमला के नाम से भी जानते हैं। बहुत ही बढ़िया कॉलेज है, हिमाचल प्रदेश का नंबर 1 कॉलेज है BSC नर्सिंग के मामले में। इसके बाद अगला है government nursing college, Shri Lal Bahadur Shastri medical college, near Chowk, district Mandi. ये मंडी के अंदर रहेगा, तो एक तो आपका शिमला में है आईजीएमसी और दूसरा आपका लाल बहादुर शास्त्री मंडी में है। इन दोनों में मिलाकर के 120 सीट है, 120 जो है आपकी गवर्नमेंट सीट है। ओके, अब गवर्नमेंट इस कॉलेज के अंदर बेटा आपकी फीस जो है बहुत कम लगती है, है ना, बिल्कुल जी। अगर मैं बात करूं इस गवर्नमेंट कॉलेज में कितनी फीस लगेगी, तो देखिए बेटा गवर्नमेंट BSC नर्सिंग कॉलेज में आपकी ट्यूशन फीस बेटा 15,500 रुपए। कितनी? 15,500 रुपए। ये फीस भी बेटा काफी बच्चों को तो वापस मिल जाती है स्कॉलरशिप के रूप में। कुछ छोटे मोटे और चार्जेज हैं। टोटल फर्स्ट ईयर में आपके 19,000 रुपए का चार्ज लगेगा। और अगर आप हॉस्टल ज्वाइन करते हैं बेटा, तो हॉस्टल की आपकी जो फीस है वो लगभग कितनी रहती है, लगभग 7,000 से लेकर के नौ हजार तक आपकी फीस जो है वो रहती है बेटा, ठीक है ना। ये आपके पूरे साल का हॉस्टल का खर्चा है, बहुत ही कम है। मतलब आपकी BSc नर्सिंग गवर्नमेंट कॉलेज में 25 से तीस हजार में पूरी हो जाती है। एक साल में 25 से तीस हजार का खर्चा है। और वो भी काफी ऐसे गवर्नमेंट कॉलेजेस है बेटा जिनमें स्कॉलरशिप की योजना भी चलती है, तो हो सकता है आपको स्कॉलरशिप ही मिल जाए, ठीक है ना। अगर मैं बात प्राइवेट कॉलेज की करूं बेटा, तो देखो आप एक बात को समझिए, जो हमारे हिमाचल प्रदेश में जो प्राइवेट कॉलेज है, बहुत सारे बच्चे हैं जो मेरे से पूछते हैं कि सर जो गवर्नमेंट कॉलेज है, इन गवर्नमेंट कॉलेज में केवल हिमाचल प्रदेश के बच्चों को एडमिशन मिलेगा या अदर स्टेट के बच्चे भी फॉर्म लगा सकते हैं। देखो भाई, Himachal Pradesh BSc nursing के अंदर फॉर्म जो है वो ऑल इंडिया के बच्चे लगा सकते हैं। ध्यान रखना, ऑल इंडिया के जो स्टूडेंट है वो बच्चों क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो जब फॉर्म निकलेगा तो वहां ऑल इंडिया के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ध्यान ये रखना है आपको बेटा कि जो गवर्नमेंट कॉलेज है वो केवल और केवल किसको अलॉट होगा, हिमाचल प्रदेश के स्टूडेंट को ही अलॉट होगा, है ना। हिमाचल प्रदेश का जो मूल निवासी होगा उसी को मिलेगा। लेकिन जो प्राइवेट कॉलेज है ना बेटा, private college, private college Himachal Pradesh और इसके अलावा जो भी अदर स्टेट के बच्चे हैं वो भी अगर अप्लाई करेंगे तो भी उनको प्राइवेट कॉलेज अलॉट हो सकता है। देखो देखिएगा, प्राइवेट कॉलेज भी जो एग्जाम देगी ना लड़कियां, जो फीमेल एग्जाम देगी और जिनमें जिनके एग्जाम में थोड़े बहुत कम नंबर रहेंगे उनको प्राइवेट कॉलेज मिल जाएगा। एग्जाम के थ्रू जो लड़कियां प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन लेगी उसके 50% फीस कम हो जाती है सीधी सीधी। और अगर कोई प्राइवेट कॉलेज में डायरेक्ट एडमिशन लेता है, क्योंकि बेटा प्राइवेट कॉलेज में दो टाइप की सीट है, एक तो है गवर्नमेंट कोटे की सीट और एक होती है मैनेजमेंट कोटे की सीट। अगर आप मैनेजमेंट कोटा यूज करते हो तो मैनेजमेंट कोटा में एक लाख से ज्यादा फीस है बेटा, लगभग डेढ़ लाख तक। और गवर्नमेंट कोटे वाली प्राइवेट कॉलेज में जो सीट है वहां पचास साठ हजार रुपए फीस है, ठीक है ना, बिल्कुल। तो मान लो आपको गवर्नमेंट कॉलेज नहीं भी मिला तो आपको पता है प्राइवेट कॉलेज भी बहुत शानदार है हिमाचल प्रदेश में। अब बेटा देखो, आप एग्जाम देकर के फिर प्राइवेट कॉलेज में अगर एडमिशन लेंगे तो आपको गवर्नमेंट कोटे की प्राइवेट सीटें मिलेगी जिनमें अट्ठावन हजार चार सौ रुपये फीस लगती है। और अगर आप डायरेक्ट एडमिशन लेते हैं प्राइवेट कॉलेज में बिना एग्जाम के, देखो प्राइवेट कॉलेज की 50% सीटों पर बेटा डायरेक्ट एडमिशन भी होता है, ध्यान रखिएगा। लेकिन इनमें फीस कितनी लगती है, एक लाख और चालीस हजार रुपए फीस लगती है। और भी ज्यादा लगेगी बेटा, कम नहीं लगेगी, है ना। इतनी फीस क्यों देंगे भाई, मैनेजमेंट सीटा में तो अपने को एडमिशन लेना ही नहीं है भाई, अपने को तो एग्जाम देकर के एडमिशन लेना है।
समझ रहे हो? बिल्कुल। और इसमें भी बेटा गवर्नमेंट स्कॉलरशिप देती है, कुछ फीस वापस मिल जाती है आपको। ओके, बिल्कुल। अब देखिएगा आपका जो ये BSC नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम है ये कहां पे होगा? ये बेटा आपके एग्जाम के सेंटर है बिलासपुर, धर्मशाला, कंगरा, हमीरपुर, ऊना, मंडी, शिमला, रामपुर, सलोन, नाहा, कुल्लू, चंबा और नालागढ़। ये वो एग्जामिनेशन सेंटर है जहां पे BSC नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम होगा। आप इन सेंटर को सेलेक्ट कर सकते हैं फॉर्म फिल करते समय। ओके, बिल्कुल जी। अब देखिएगा अगर आप BSC नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो हिमाचल प्रदेश के लिए हमने ये ऑनलाइन बैच स्टार्ट किया है बेटा। Himachal Pradesh A M A M R U B S C nursing के लिए ये बेटा जो है ऑनलाइन बैच है Vijay Education app में, और इसमें हिंदी मीडियम के बच्चों को बाईलिंगुअल पढ़ाते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में, और इंग्लिश मीडियम के बच्चों को भी हम इंग्लिश में पढ़ाते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर आप इस बैच में जुड़ोगे तो ये कंफर्म है कि आपको टॉप कॉलेज BSC नर्सिंग का टॉप कॉलेज आराम से अलॉट होगा। अभी तो एग्जाम में बहुत टाइम है, ये न्यू बैच है बेटा, अभी हमने लॉन्च किया है। इसमें हम पूरा क्रैश कोर्स करवा रहे हैं नर्सिंग एप्टीट्यूड का, इंग्लिश का, फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, बायो का। हिमाचल प्रदेश के हजारों हजार लड़कियां जो है इस बैच में ऑलरेडी रजिस्टर्ड है। पिछले साल 2023 में, 2022 में और 21 में विजय एजुकेशन से सैकड़ों में जो है बालिकाओं का चयन हुआ था। इस बार हमारा टारगेट जो है हजारों में है। हम चाहते हैं ऐसी बहुत बड़ी संख्या में हम बच्चियों को सेलेक्ट करवाना चाहते हैं BSC नर्सिंग के गवर्नमेंट कॉलेज में और टॉप प्राइवेट कॉलेज में। तो आइए आप Vijay Education app download करके विजय एजुकेशन के ब्रह्मास्त्र फोर जीरो बैच को ज्वाइन करें। हिमाचल प्रदेश के बच्चों के लिए विशेष छूट है, इसलिए जो बैच नौ सौ नब्बे रुपए का था वो अब आपको केवल और केवल बेटा सात सौ नब्बे ही नहीं छह सौ नब्बे रुपए में मिल रहा है। केवल आपको कितने में मिल रहा है बेटा? छह सौ नब्बे रुपए में। आप जानकर चौंक जाएंगे कि इतनी कम फीस में हम पढ़ाते हैं, ठीक है, क्योंकि लाखों बच्चे हैं विजय एजुकेशन से जुड़ करके पढ़ रहे हैं बेटा। तो तुरंत Vijay Education app download करें। अगर आप खुद से बेटा बैच जो बाय नहीं कर पा रहे हैं तो ये विजय एजुकेशन के helpline नंबर है बेटा, इन पे आप कॉल कर सकते हैं ज़्यादा जानकारी के लिए, और व्हाट्सएप मैसेज करके भी जानकारी पूछ सकते हैं। आप इन तीनों में से किसी भी नंबर पे फोन पे, गूगल पे या पेटीएम सात सौ नब्बे रुपये या छह सौ नब्बे रुपये करवा के भी अपना बैच विजय टीम से एक्टिवेट करवा सकते हैं, ठीक है। और भी कोई भी अपडेट आएगा तो मैं समय समय पे Himachal Pradesh BSc nursing को लेकर जानकारी देता रहूंगा। मैं आपको प्रीवियस ईयर का पेपर भी दिखाता हूं बेटा। इससे पहले जो आपके हिमाचल प्रदेश का जो पेपर हुआ है वो मैं आपको दिखाता हूं। ये इस टाइप का बेटा पेपर आता है, आप देखिएगा। ये Atal medical and research university Himachal Pradesh, ये पेपर है बेटा, ठीक है ना। ये सौ क्वेश्चन है, ये साथ में आंसर सीट है, ठीक है ना। ये देखिए इसमें रोल नंबर, कैंडिडेट नाम। ये 2021 में बेटा BSC नर्सिंग का एंट्रेंस एग्जाम हुआ था। हम इस पेपर का जो लेवल है इसी लेवल की बच्चों हम प्रिपरेशन कराते हैं। इसमें जिस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं हम उसी लेवल का आपको तैयार करवाते हैं। जैसे अर्थवर्म क्या है, कोर डेटा का क्या कैरेक्टर है, लिम्फोइड टिश्यू इनमें से कौन सा है, टेंडम क्या है, माउथ के पार्ट के बारे में कॉकरोच को लेकर के पूछा, प्रोकैरियोटिक सेल क्या है, how many type of cell division occur in our body, हमारे शरीर में किस टाइप के सेल डिवीजन है, गॉल ब्लैडर। मतलब बच्चों बहुत ही लो लेवल के क्वेश्चन है, वेरी वेरी इजी पेपर आता है बेटा, वन लाइनर क्वेश्चन आते हैं आपको। इस तरह से अगर आप विजय एजुकेशन को ज्वाइन करेंगे तो आप बहुत ही इजी वे में सेलेक्ट होंगे, ये मैं आपको भरोसा दिला सकता हूं। और अगर आप Himachal Pradesh BSc nursing entrance exam के लिए बुक्स ऑर्डर करना चाहते हैं तो ये बुक्स है बेटा Himachal Pradesh BSc nursing entrance exam की। इस बुक्स में नर्सिंग एप्टीट्यूड के क्वेश्चन हैं, इंग्लिश के हैं, फिजिक्स के हैं, केमिस्ट्री के हैं और बायो के हैं, है ना। इसमें चैप्टर वाइज क्वेश्चन है, साथ में उनके आंसर है, प्रीवियस ईयर का पेपर है और इसके अलावा सिलेबस है, साथ में मॉडल पेपर भी दिए हुए हैं। तो आप इस बुक्स को आज ही ऑर्डर करें, अपने घर तक मंगवाएं। बहुत शानदार बुक्स है ये BSC नर्सिंग की, बहुत ही बढ़िया बुक्स है। हिमाचल प्रदेश में हजारों स्टूडेंटों ने इस बुक्स को ऑर्डर किया है। तो अगर आपने ऑर्डर नहीं किया है तो Vijay Education app में जाके ऑर्डर कर सकते हो, Vijay Education dot com इस वेबसाइट पे जाके ऑर्डर कर सकते हो। और तीसरा, स्क्रीन पे एक नंबर दिख रहे होंगे, इन नंबरों पे व्हाट्सएप मैसेज करें। व्हाट्सएप में अपना नाम, अपने राज्य का नाम, आप किस राज्य के लिए बुक्स ऑर्डर करना चाहते हैं वो लिखें, और साथ में अपना पूरा full address, village, post, tehsil, pin code number, full अपना एड्रेस, आप अपना गली मोहल्ला कॉलोनी, ठीक है ना, आपके घर के पास कौन सा स्कूल, कौन सा गार्डन है, ठीक है ना, पूरा फुल डिटेल में एड्रेस आप भेजेंगे तो सेवन डेज में, सात दिनों में ये बुक्स आपके घर तक पहुंच जाएगी, सात से दस दिनों में। इस बुक्स की प्राइस बेटा दो सौ निन्यानवे रुपए रखी है, हमने बहुत कम प्राइस रखी है, ठीक है ना। और तो और बेटा इस बुक्स का डिलीवरी चार्ज अभी फ्री है, आपके घर तक जो बुक्स की डिलीवरी करवाएंगे वो हम करवाएंगे, उसका आपका कोई पैसा नहीं लगेगा। पोस्ट ऑफिस के थ्रू बुक्स आपके घर तक आ जाएगी। लगभग बच्चों चार सौ के आसपास इसमें पेज हैं। इतनी बड़ी बुक्स बच्चों आपको केवल और केवल कितने में मिल रही है बेटा, दो सौ निन्यानवे में। ये बुक्स आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए, ठीक है ना, बिल्कुल जी। अब देखिएगा मेरे दोस्तों, मैं आपको एक बात बता दूं, BSC नर्सिंग बहुत वैल्यूबल कोर्स है, बहुत अच्छा कोर्स है, गर्ल्स के लिए तो और बेहतरीन कोर्स है, ठीक है ना। तो आप तुरंत बेटा BSC नर्सिंग एंट्रेंस एग्जाम की प्रिपरेशन स्टार्ट कर दीजिए। ये एमबीबीएस के बराबर कोर्स है, ये कोर्स करते ही आपको गवर्नमेंट जॉब मिलेगा, ये कंफर्म है, ठीक है ना, बिल्कुल। अब दूसरी बात सुनिए, boys candidate, boys candidate private college में डायरेक्ट मैनेजमेंट कोटा से एडमिशन ले सकते हैं, नंबर एक। दूसरी बात, अगर बॉयज कैंडिडेट गवर्नमेंट कॉलेज से BSC नर्सिंग करना चाहते हैं तो भाई आप अदर स्टेट में अप्लाई कर सकते हो, जैसे राजस्थान, है ना। अगर आप जो हैं बॉयज कैंडिडेट पैरामेडिकल करना चाहते हो या कोई अदर कोर्सेज करना चाहते हो या कोई अदर जानकारी लेना चाहते हो तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट करना, मैं पूरी जानकारी दूंगा और वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। अभी एम्स BSc NURSING और एम्स पैरामेडिकल के भी फॉर्म आए हुए हैं, वो भी आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है ना। बिल्कुल आज के लिए इतना ही। थैंक यू सो मच। जय हिंद, वंदे मातरम। Thank you.